Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. आज शुरू करने वाले हैं environmental management chapter number 4 science 2 text book SSC class 10 10 standard की बात हो रही है। अब बच्चों चैप्टर बहुत ज्यादा इजी है लेकिन बहुत डिफिकल्ट भी हो सकता है। इसमें डिफिकल्ट क्या है सर? सुनो, Pollution बहुत ज्यादा बढ़ गया है, उसको कम करना है, मुझे पता है। environment खराब हो गया है, डिस्ट्रॉय हो रहा है, हम उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, उसको मुझे प्रिजर्व करना है, बचाना है, ये मुझे पता है। एनिमल्स बहुत सारे एक्सटिंक्ट हो गए, एंडेंजर्ड हैं, प्लांट एक्सटिंक्ट हो गए, उनको भी मुझे रिवाइव करना है, बचाना है, ये भी मुझे पता है। आपको कंसेप्ट पता है, लेकिन इसके ऊपर अगर मैंने आपको 3 मार्क का क्वेश्चन लिखने दे दिया तो क्या आप लिख सकते हो? अपने मन से आंसर लिखना है, क्या आप लिख सकते हो? नहीं लिख सकते। एक बात आपको बता देता हूं भाई, चैप्टर के एक्सरसाइज में जाके देखो, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसका डायरेक्ट आंसर टेक्स्ट बुक में नहीं है। या तो आप अपने मन से लिखो इन योर ओन वर्ड्स, या फिर गाइड प्रेफर करो, या फिर स्कूल के टीचर ने कुछ नोट्स बना कर दिए हैं उसको रेफर करके आंसर लिखो। मैंने भी मेरे हिसाब से आंसर्स बना के डाले हुए हैं, पूरे video में कहीं ना कहीं है, उसको आप रेफर कर सकते हो अगर आपको करना है। ज्यादा बहुत लंबा इंट्रोडक्शन नहीं दूंगा, पॉइंट पे आते हैं, मुद्दे पे आते हैं भाई। We are going to look at lecture number 1 and कोई स्पेसिफिक टॉपिक कंसेप्ट नहीं है। डायरेक्टली पेज नंबर 36 से 39 के बीच में जितनी सारी चीजें आ रही हैं इन 4 पेजेस में, वो सारे कंसेप्ट हम देखने वाले हैं एंड उसके ऊपर कौन से क्वेश्चंस आते हैं, कौन से एग्जाम में पूछे गए हैं, कौन से टेक्सचुअल क्वेश्चन है, वो सारी चीजें के, चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो भाई, अर्थ है हमारा। अभी इस अर्थ पे there are 2 types of components. कितने कंपोनेंट हैं? 2 टाइप के कंपोनेंट हैं। एक कंपोनेंट होता है जिसके अंदर लाइफ है, one component has life in them. कौन है वो कंपोनेंट? भाई प्लांट है और एनिमल्स है, इनके अंदर जान होती है, तो इनको हम बोलेंगे लिविंग और बायोटिक कंपोनेंट। अभी ये बायोटिक वर्ड पूरे चैप्टर में जिधर भी आता है, बायोटिक बायोटिक बायोटिक, इसका मतलब क्या है? लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात हो रही है, या तो प्लांट की, या तो एनिमल की, या तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी हैं, वो भी तो लिविंग ही है। ठीक है बच्चों, तो दूसरा कंपोनेंट कौन है जिसके अंदर लाइफ नहीं है? The other component does not have life in them. Example ले लो भाई, हवा, पानी, धरती सॉइल, और रोशनी, बिजली, उजाला, लाइट, जो भी है। तो ये सारी चीजें भाई क्या है, इनके अंदर लाइफ नहीं है, तो इनको मैं बोलूंगा नॉन लिविंग या फिर एबायोटिक कंपोनेंट। तो भाई दो चीजें याद रखना, बायोटिक क्या है? लिविंग है। एबायोटिक क्या है? नॉन लिविंग है। काफी सिंपल। अच्छा, अभी ये लिविंग जो है बायोटिक एंड नॉन लिविंग जो है एबायोटिक, इनके बीच में कंटिन्यूअसली कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इंटरैक्शंस होते रहते हैं। क्या होते हैं? इंटरैक्शंस। एग्जांपल ले लो ना, हमने लिया है एक सीड। सीड क्या है भाई? बायोटिक है ना, प्लांट का बच्चा होता है सीड, उसको हमने सॉइल में डाला है। सॉइल क्या है? एबायोटिक। अभी ये सीड सॉइल के अंदर जर्मिनेट हुआ, ग्रो हुआ, मतलब सीड एंड सॉइल के बीच में इंटरैक्शन हुआ, बायोटिक एंड एबायोटिक के बीच में इंटरैक्शन हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। अपना एग्जांपल ले लो, हम कौन है भाई? लिविंग है, तो मैं बायोटिक हूं, मैं ऑक्सीजन अंदर ब्रीथ, ब्रीथ इन करता हूं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ देता हूं। अब ये ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड क्या है? एबायोटिक है। तो मेरे और एबायोटिक के बीच में इंटरैक्शन हुआ, बिल्कुल हुआ। एक सनफ्लावर ले लो भाई, सनफ्लावर क्या है? बायोटिक है। It moves with the direction of sun, जैसा सन मूव होता है वैसा सनफ्लावर अपना थोबड़ा उसकी तरफ मूव करता है। सन क्या है? एबायोटिक। तो बायोटिक एबायोटिक के बीच में इंटरेक्शन हुआ, बिल्कुल हुआ। वैसे ही लोटस ले लो, लोटस क्या है? बायोटिक है, लिविंग है। It blooms when sun's ray fall on it. Sun rays क्या है भाई? एबायोटिक है। तो वापस बायोटिक एबायोटिक के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है। ऐसे मिलियंस ऑफ इंटरैक्शंस कंटिन्यूअसली पूरे अर्थ पे हो रहे हैं, हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं। तो बच्चों द लिविंग, अभी ध्यान से सुनना, द लिविंग मतलब कौन? बायोटिक। नॉन लिविंग मतलब कौन? एबायोटिक। एंड देयर इंटरैक्शन, उनके बीच में होने वाले interaction, they are called as ecosystem. तो भाई कोई भी आपको जिंदगी में पूछे Ecosystem क्या है, क्या है ecosystem? Biotic, abiotic and their interaction. मेरे साथ साथ बोलना, biotic, abiotic and their interactions are called as ecosystem. बात खत्म हो गई यहां पे। अभी ये बहुत सारे इकोसिस्टम्स, अभी मैं मेरे बेडरूम में बैठ के ब्रीथ कर रहा हूं तो ये भी मेरा छोटा सा Ecosystem हो गया। तो ऐसे मिलियंस ऑफ Ecosystem पूरे अर्थ पे होंगे। तो can I से earth itself is a very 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 big ecosystem, ठीक है। और इस Ecosystem में बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं। तो भाई each factor plays a very important role in the ecosystem. हर एक फैक्टर का बहुत एक इंपॉर्टेंट काम है। तो देख लो भाई फैक्टर कौन से हैं। सबसे पहले बात करते हैं ग्रीन प्लांट्स की। अब ये ग्रीन कलर के प्लांट के अंदर क्लोरोफिल है और वो सनलाइट के प्रेजेंस में फोटोसिंथेसिस करेगा और फूड प्रोड्यूस करेगा, तो इनको हम प्रोड्यूसर्स बोलते हैं। कम ऑन, ग्रीन प्लांट्स को क्या बोलते हैं? Producers. And they are also very very important because वो लोग खाना बना रहे हैं। अगर ये लोग खाना नहीं बनाएंगे तो आगे इनके आगे कोई खा नहीं पाएगा, बराबर। अभी इनको खाने के लिए कौन से एनिमल आते हैं? हर्बीवोर्स। डियर है, गोट है, शीप है, कैटल है, हॉर्स है, कैमल है। ये सारे जो हर्बीवोर्स हैं, they are feeding upon the producer. वो लोग प्रोड्यूसर को खा रहे हैं and they are also very important, ठीक है। अभी हर्बीवोर को खाने के लिए कौन आते हैं भाई? कार्निवोर्स, प्रेडेटर्स लाइक लायन, जो शिकार करके अपना खाना खाने वाले हैं, एंड टाइगर।
एक बात बताना, ये लायन एंड टाइगर हर्बीवोर को खा रहे हैं, मतलब कहना इसे हर्बीवोर का ओवर पॉपुलेशन प्रिवेंट कर रहे हैं, हर्बीवोर्स का पॉपुलेशन को कंट्रोल में रख रहे हैं बाय हंटिंग देम, तो they are also equally important. ठीक है, लायन एंड टाइगर कौन है? प्रेडेटर। ओवर पॉपुलेशन को प्रिवेंट कर रहे हैं हर्बीवोर का, and they are also very very important. फिर एक बात बताना, ये जो छोटे-छोटे कैटरपिलर्स आपने देखे हैं जो नेचर में मिलते हैं, फिर कुछ टर्माइट्स, मूँगी, मकोड़ा, कीड़ा, ये सारे जो फिल्थी प्लेस में एनिमल मिलते हैं अपने, फिल्थी मतलब क्या, गंदी जगहों पे, ठीक है। फिर वैसे ही टट्टी वगैरह में कीड़े वगैरह होते हैं गू के अंदर, तो ये सारे इंसेक्ट भी, कीड़े भी, worms, termites, are they also useful? एक सवाल आता है ना, आर दे रियली यूजफुल? उनका क्या काम है भाई? Yes, they are also very very important. भले वो गंदे हैं, भले वो गंदी जगह में मिलते हैं, बट उनका भी कुछ काम है। क्या काम है? देखो, they are responsible for cleaning the environment. अभी बहुत सारा वेस्ट मटेरियल है, डिग्रेडेबल वेस्ट होता है जो पूरे environment में स्प्रेड हो गया है, कचरा है, तो वो सारे कचरे को ब्रेक डाउन करना है, क्लीन करना है, डीकम्पोज करना है, ये सारा काम ये कीड़े मकोड़े, वर्म्स, ये सब लोग करने वाले हैं। ठीक है भाई, तो पूरे environment में जितने भी फैक्टर्स हैं ecosystem में, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। तो it means that our existence is due to all these factors which are present around us. काफी सिंपल। तो हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? उनको बचाना, उनको प्रिजर्व करना। Hence we should care for these factors. काफी सिंपल सी बात बताई गई है यहां तक, ठीक है। चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। अभी बच्चों टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है एक question, complete the following chart. अभी ये चार्ट वाला जो क्वेश्चन है वो पूछा गया था जुलाई 2019 में, 3 मार्क के लिए पूछा गया था ये चार्ट। तो बहुत अच्छे से इसको हम चार्ट लेते हैं, चलिए देखते हैं। Ecosystem के बारे में बात करें, ecosystem में कितने कंपोनेंट होते हैं, एबायोटिक और बायोटिक, तो लिख देंगे। चलिए, एबायोटिक एक साइड में लिखा है तो दूसरे साइड में आएगा बायोटिक। चलो पहला डब्बा भर दिया। फिर एबायोटिक में देखिए भाई फिजिकल फैक्टर है तो फिजिकल के सामने आएंगे केमिकल फैक्टर, ठीक है। फिजिकल फैक्टर कौन से हैं? एयर, वाटर, हवा, पानी, वाटर वेपर, मिनरल्स। मिनरल मतलब क्या, बड़े बड़े पत्थर की बात हो रही है, बड़े बड़े, सॉइल, मिट्टी एंड सनलाइट, रोशनी। तो केमिकल फैक्टर में आएंगे न्यूट्रिएंट्स जो हम खाते हैं एंड मिनरल्स जो मेरे बॉडी के अंदर या फिर एनिमल के बॉडी के अंदर, प्लांट के बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, उन मिनरल्स की बात हो रही है, ठीक है भाई। केमिकल फैक्टर हो गए। फिर न्यूट्रिएंट मिनरल के अंदर भी दो चीजें हैं, इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, आपको दिख रहे हैं।
अभी इनऑर्गेनिक में क्या क्या आता है भाई? Hydrogen, oxygen, nitrogen, calcium, iron, sodium, potassium, ये सारे जो मिनरल्स मेरे बॉडी में हैं वो है इनऑर्गेनिक। फिर ऑर्गेनिक सब्सटेंस क्या है भाई? जो हम न्यूट्रिएंट खाते हैं, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, वो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अभी बायोटिक कंपोनेंट में देखो, ऑटोट्रॉफिक है तो उसके सामने क्या आएगा भाई? हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक मतलब खुद का खाना खुद बनाते हैं, प्रोड्यूसर हैं, कौन है भाई? ग्रीन प्लांट्स हैं, ठीक है। फिर एनिमल्स खाते हैं, कंज्यूम करते हैं तो वो हैं कंज्यूमर्स। एंड डिकम्पोजर में यहां पे लिखा हुआ है सैप्रोफाइट। अभी सैप्रोफाइट मतलब फंगस का बात हो रहा है, यहां पे आप बैक्टीरिया लिखोगे तो भी चलेगा, फंगस लिखोगे डायरेक्टली तो भी चलेगा, या फिर सैप्रोफाइट लिखा है तो भी चलेगा। सैप्रोफाइट मतलब क्या? फंगस, याद रखना। फिर देखो भाई कंज्यूमर की बात करते हैं, तीन टाइप के कंज्यूमर होते हैं। प्राइमरी कंज्यूमर जो डायरेक्टली प्लांट्स खाते हैं, हर्बीवोर्स। फिर सेकेंडरी कंज्यूमर आते हैं कार्निवोर्स, जो प्राइमरी कंज्यूमर को खाने वाले हैं। एंड फिर सेकेंडरी के ऊपर होते हैं टर्शियरी कंज्यूमर जो सेकेंडरी को खाते हैं, वो भी कार्निवोर्स ही हैं लेकिन दे आर अपेक्स कार्निवोर, ठीक है बच्चों। तो ये हो गया पूरा हमारा Ecosystem का फ्लो चार्ट जो हमने यहाँ पे भर दिया है, ठीक है। चलो भाई आगे जाते हैं। तो Ecosystem की सारी बातें हो रही हैं तो आपको एक मैं छोटा सा पैडी Ecosystem बताता हूं। बच्चों पैडी मतलब क्या? राइस, चावल की बात हो रही है। This paddy is cultivated on a large scale in various states of South India. South India में आपको चावल, राइस का कल्टीवेशन बहुत ज्यादा देखने मिलेगा। अभी ये पैडी के ऊपर अटैक कौन करता है? देखिए, आपने ग्रास हॉपर सुना है? अभी इंडिया में रिसेंटली लोकस्ट अटैक हुआ था, आपने सुना रहेगा। बहुत सारे लोकस्ट राजस्थान से निकले, दिल्ली की तरफ जा रहे थे, थोड़े महाराष्ट्र में भी आ गए। ये लोकस्ट मतलब क्या भाई? ग्रास हॉपर, उसकी बात हो रही है। तो ये ग्रास हॉपर पैडी के ऊपर भी अटैक करते हैं, लेकिन इनको कंट्रोल करने के लिए पैडी फील्ड में होते हैं frogs. Frogs are also present in large number in the paddy field to feed upon the grasshopper, ठीक है। लेकिन फ्रॉग को खाने के लिए भी यहां पे प्रेजेंट है snakes. Snakes are also present in large number to feed upon their favourite food frog, ठीक है। अगर लेकिन फील्ड में ऊपर ईगल उड़ रहा है, कौन उड़ रहा है? ईगल, तो वो ईगल आके किसको खाएगा? स्नेक को खाएगा। तो स्नेक के भी ऊपर उसका एक बाप है, अपेक्स प्रेडेटर प्रेजेंट है, जिसको बोलते हैं ईगल। तो एक सिंपल सा फूड चेन आपको दिख रहा है पैडी फील्ड का। इसके ऊपर आपको एक क्वेश्चन आएगा, टेक्सचुअल क्वेश्चन है, एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर वन इसके ऊपर दिया हुआ है। फूड चेन को आपको रीअरेंज करना है, करेक्ट ऑर्डर में लिखना है एंड इसको डिस्क्राइब करना है। तो डिस्क्रिप्शन में क्या लिखोगे भाई? प्रोड्यूसर कौन है? पैडी फील्ड, ठीक है। प्रोड्यूसर को खाने के लिए प्राइमरी कंज्यूमर कौन है? ग्रास हॉपर है। फिर उसको खाने के लिए सेकेंडरी कंज्यूमर कौन है? फ्रॉग है। उसको खाने के लिए टर्शियरी कंज्यूमर कौन है? स्नेक है। और उसके ऊपर उसका बाप कौन हो सकता है? ईगल हो सकता है। तो ये आपको डिस्क्राइब करना है अबाउट दिस Ecosystem. काफी सिंपल सा एक क्वेश्चन है, देख लेना। चलिए फिर टेक्स्ट बुक में एक सवाल पूछा है यहाँ पे, What will happen if frog population declines all of a sudden? अगर फ्रॉग्स कम हो जाते हैं तो क्या इफेक्ट होगा, ये पूछा है, ठीक है। What will be the effect on the paddy crop? एक सिंपल बात बताना, फ्रॉग किसको खा रहा है? ग्रास हॉपर को। अगर फ्रॉग कम हो गए तो ग्रास हॉपर बढ़ जाएंगे, ग्रास हॉपर पैडी को खा जाएंगे। काफी सिंपल सी बात है। So there will be a decline in the yield of paddy crop. Yield मतलब क्या? प्रोडक्शन। चावल का प्रोडक्शन कम हो जाएगा because of increase in the number of grasshopper. एक बात हो गई, बात बराबर है। दूसरा सवाल देखो भाई, ग्रास हॉपर बढ़ गए। दूसरा सवाल पूछा है number of which consumers will decline and which will increase. देखो बच्चों, फ्रॉग्स कम हो गए हैं तो स्नेक्स को खाना नहीं मिल रहा है, तो स्नेक्स का पॉपुलेशन भी कम हो जाएगा। एंड भाई ग्रास हॉपर को कोई खा नहीं रहा है तो ग्रास हॉपर्स का पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाएगा। काफी सिंपल, स्नेक्स कम हो रहे हैं, ग्रास हॉपर बढ़ रहे हैं। तो ये लोग ने तीसरा सवाल पूछा, what will be the overall effect on that ecosystem. पूरा ecosystem का बैलेंस हिल जाएगा, संतुलन हिल जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा, यही आपको लिखना है। तो the food chain of that ecosystem will be disturbed and imbalanced. काफी सिंपल सा एक फूड चेन यहां पे एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है बच्चों। चलिए आगे जाते हैं। तो बात करते हैं what is environment की। बाहर बारिश हो रही है, शायद आपको बारिश का भी थोड़ा आवाज आएगा, सुन लेना। तो what is environment भाई, आपके आजू बाजू जो भी है वो सब क्या है? environment है। The surroundings where all the organisms live, जहां पे सारे ऑर्गेनिज्म रहते हैं, पेड़ पौधे घास, कुत्ता बिल्ली गाय गधेड़ा बैल, सारे एनिमल्स प्लांट्स जहां पे रहते हैं उसको क्या बोलते हैं? तुम्हारा environment. तो ये environment में क्या-क्या होगा, कौन सी चीजें आपको मिलेंगी? पहले तो होगा भाई फिजिकल फैक्टर्स, कौन से होते हैं? एयर, वाटर, सॉइल, सनलाइट, हवा, पानी, रोशनी, ये सब फिजिकल फैक्टर हो गया, ये भी environment का पार्ट है। फिर केमिकल फैक्टर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल न्यूट्रिएंट्स हैं, मिनरल्स हैं, ठीक है, ये हो गए केमिकल फैक्टर, इसके बारे में हमने बात की है। फिर होते हैं बायोलॉजिकल फैक्टर, मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं। तो ये तीन फैक्टर, फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल, ये तीनों मिलकर तुम्हारा environment बना हुआ है, बराबर है। ये तीनों फैक्टर मेरे ऊपर कुछ ना कुछ इफेक्ट डाल रहे हैं, ठीक है। तो these factors that affect living organisms are collectively called as environment. ये तीनों फैक्टर को मिलाकर कलेक्टिव, कलेक्ट करके बना है तुम्हारा environment, ठीक है।
आपको एक सच्ची सच्ची दिल से बात बताऊं, तुम्हारा जो टेक्स्ट बुक है ना वो बहुत वाहियात तरीके से बनाया गया है। बहुत सारी चीजें आगे पीछे दी गई हैं, कोई सीक्वेंस नहीं है, बहुत सारी चीजें रिपीट हो रही हैं जिसका मैं कुछ कर नहीं सकता। लेकिन मैं मेरी पूरी कोशिश कर रहा हूं चीजों को सिंप्लीफाई करने की। बच्चों environment किस चीज से बना हुआ है भाई? Physical, chemical and biological factor. And फिर ये लोग ने बोला है environment बेसिकली दो चीजों से बना है, दो फैक्टर से बना है। एक तो बायोटिक फैक्टर मतलब सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म आ गए, एंड एबायोटिक फैक्टर जिसके अंदर फिजिकल एंड केमिकल फैक्टर आ जाएंगे। ठीक है बच्चों, समझ रहे हो? सेम चीज है लेकिन वापस उसको अलग तरीके से वो लोग ने बताया। यहाँ पे भी बायोटिक है और एबायोटिक है। अच्छा, and environment consist of many ecosystem. जितनी सारी इकोसिस्टम्स अर्थ पे हैं वो सारी ecosystem कहां पे हैं? environment के अंदर है। फॉर एग्जाम्पल एक हो गया माउंटेनियस environment, कुछ ecosystem होगा माउंटेन के ऊपर का ecosystem, एक कुछ डेजर्ट का ecosystem होगा, एक कुछ टुंड्रा रीजन होता ना, ठंडी जगह जहां पे बर्फ पड़ती है, वो एक अलग ecosystem हो जाएगा बच्चों। तो ये जितनी सारी ecosystem है वो सब environment के अंदर प्रेजेंट है। आपको एक सिंपल डिफरेंस बताऊं environment क्या है और ecosystem क्या है। Ecosystem मतलब क्या? Interaction between biotic and abiotic, उनके बीच का जो इंटरैक्शन है उसको ecosystem बोला है। एंड जो सराउंडिंग है जहां पे लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? environment बोलते हैं। और ये जितनी सारी इकोसिस्टम्स है वो सारी environment के अंदर प्रेजेंट है। environment एक जगह है जहां पे ecosystem प्रेजेंट है। ठीक है बच्चों, यहां तक बात समझ में आ रही है? चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। तो भी आपको एक सवाल टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, what are the factors that affect environment, question number six A देख लो भाई, what are the factors that affect environment. दो टाइप के फैक्टर हैं भाई, एक होते हैं नेचुरल फैक्टर और एक होते हैं मैन मेड फैक्टर्स। तो नेचुरल फैक्टर में क्या आएगा? बहुत ही सिंपल, अर्थक्वेक। अर्थक्वेक होता है तो भाई environment पे इफेक्ट आएगा, कुछ ना कुछ तो इफेक्ट होगा। फ्लड आता है, सुनामी आती है, वॉल्केनिक इरप्शन अगर होता है, आग लग जाती है जंगल में, फॉरेस्ट फायर, तो ये सारी चीजें environment को अफेक्ट करने वाली है। ठीक है, फिर मैनमेड फैक्टर की अगर हम बात करें तो भाई डिफॉरेस्टेशन, जंगल काट देना, फिशिंग करना, ठीक है, अभी मैं थोड़ा यहां आ जाता हूं आपको दिखेगा, हंटिंग करना भाई शिकार करना, वैसे ही पोचिंग। बच्चों पोचिंग मतलब क्या? एनिमल्स को मार के उनका कोई बॉडी पार्ट निकाल के उसको बेचा जाएगा। फॉर एग्जांपल ये राइनो को मारा है तो उसका जो हॉर्न होता है उसको कट करके बेचा जाएगा ब्लैक मार्केट पे।
एलिफेंट को मार के, हाथी को मारकर उसके जो टस्क होती है आइवरी, उसको बेचा जा सकता है ब्लैक मार्केट में। क्रोकोडाइल को मारकर उसका जो स्किन होता है उसको बेचा जा सकता है। टाइगर को मार के उसका स्किन निकाल दिया जाता है, उसको बेचा जा सकता है। तो ये सारी चीजें क्या है, पोचिंग हो गई। ठीक है बच्चों। फिर भाई आग लग जाना, आग तो हमने ही लगाई है। व्हीकल्स में से जो धुआँ निकल रहा है, इंडस्ट्रीज में से जो धुआँ निकल रहा है, इनसे भाई क्या हो रहा है, एयर Pollution हो रहा है। तो ये हो गए सारे मैन मेड फैक्टर जो तुम्हारे environment को दबा कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। यहां तक बात समझ में आई बच्चों। environment क्या होता है, सराउंडिंग होती है। Ecosystem क्या होता है, इंटरैक्शन बिटवीन बायोटिक एबायोटिक। सारी ecosystem कहां प्रेजेंट है, environment के अंदर प्रेजेंट है। बिल्कुल मतलब समझ गया सारे टर्म्स का, ठीक है। चलो आगे जाते हैं। अभी यहां पे एक बहुत ही प्यारी चीज बताई गई है, देखो क्या बोला है, human existence is totally impossible without the existence of nature. अगर नेचर नहीं होगा तो ह्यूमंस भी नहीं होंगे, बिल्कुल बात बराबर है। So it is our basic responsibility, हमारा कर्तव्य बनता है as humans to preserve the nature, nature को बचा के रखे without disturbing its balance. Nature का जो संतुलन है उसको बिगाड़ना नहीं है, बराबर है। फिर इन्होंने बोला है कि जो प्लानेट अर्थ पे हम रहते हैं, ये प्लानेट मेरे बाप का, मेरे दादा का, मेरे परदादा का नहीं है, बराबर है ना। We have got this planet on lease. Lease मतलब क्या भाई, भाड़े पे मिला है। ये प्लानेट तुम्हारे पप्पा का, बाप का नहीं है, ये तुमको लीज पे मिला है फ्रॉम फ्यूचर जनरेशन। हमारे बाद जो जनरेशन आएगी उनसे हमने ये प्लानेट भाड़े पे लिया हुआ है। And it is not our ancestral property, मेरे बाप दादा का पुश्तैनी जमीन नहीं है, तो मैं इसको, अर्थ को मेरे हिसाब से यूज कर सकता नहीं हूं। अर्थ को मुझे प्रिजर्व करना है, इसका क्लाइमेट को बचा के रखना है, environment को बचा के रखना है, बराबर है। So we should not forget to conserve it for ourselves. हमारे लिए तो बचाना ही है, प्लस फ्यूचर जनरेशन जो आएगी, हमारे बाद जनरेशन जो आएगी, उनको भी अर्थ एंजॉय करने मिलना चाहिए, इसका क्लाइमेट, इसका environment एंजॉय करने मिलना चाहिए, तो हमें इसको प्रोटेक्ट करना है। ठीक है बच्चों, ये हो गई प्यारी प्यारी बातें। इसके ऊपर आता है तुम्हारा textual question, question number 2। Explain the statement we have got this earth planet on lease from our future generations and not as ancestral property from ancestors. हमारे बाप दादा का जमीन नहीं है, भाड़े पे लिया हुआ है। ये स्टेटमेंट को एक्सप्लेन करना है। तो पॉइंट्स तो यही लिखोगे, लेकिन इसमें दो तीन पॉइंट ऐड करने हैं। देखो भाई, तो आंसर ऐसा दिखेगा। सबसे पहला same point, human existence is impossible without existence of nature. बिना नेचर के ह्यूमंस तो रह नहीं सकते। अभी मेरे पास जो भी रोटी, कपड़ा, मकान, बेनिफिट है, वो सारा मैंने ecosystem से लिया हुआ है, बराबर है। Man gets his benefits by using various components of ecosystem.
एंड ये बेनिफिट मुझे क्यों मिला? बिकॉज जो मेरा प्रीवियस जनरेशन था, हमारे जो एंसेस्टर थे, उन्होंने वो बचा के रखा हमारे लिए, बराबर ना। We can get all of these materials easily from the nature because our ancestors protected and conserved them for us. हमारे लिए हमारे एंसेस्टर ने उनको बचा के रखा। अभी दूसरा एक बात बताओ, आज ह्यूमंस खुद को सबसे ज्यादा सुपीरियर मानते हैं। Today man has proved his superiority as compare to other animals, कि हम भाई सबके बाप हैं, हमारा तोड़ नहीं है, हमको कोई टक्कर दे सकता नहीं है, ऐसा हम मानते हैं। एंड विदाउट एनी थॉट, बिना कुछ सोचे समझे हम सारा नेचुरल रिसोर्सेज खुद ही हमारे स्वार्थ के लिए, पर्सनल ग्रीड के लिए यूज कर रहे हैं, जैसे चाहिए हम यूज कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं, बराबर है। तो एक बात बताना, अगर ऐसा चलते रहा तो future generations will not benefit from nature. Future generation के लिए कुछ बचेगा नहीं, उनको Pollution, drought, unseasonal rain, global warming, इन सारी चीजों से परेशान होना पड़ेगा। तो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? It is our basic responsibility as humans to preserve the nature without disturbing its balance. उसके बैलेंस को बिगाड़ना नहीं है, उसको बचा के रखना है। एंड फिर आगे same point, it is rightly said that we have got this planet on lease and not as ancestral property from our ancestor. बाप दादा का जमीन नहीं है। एंड सेम पॉइंट, तो ये हो गया आंसर। सेम पॉइंट यूज करने हैं चार, लेकिन उसमें दो तीन पॉइंट एक्स्ट्रा ऐड कर दो तो आपका पूरा छह सात पॉइंट का आंसर बन जाएगा। काफी सिंपल है, चलो आगे जाते हैं। तो चलिए एक फाइनल बात करते हैं Environmental conservation की। कंजर्वेशन मतलब क्या? बचा के रखना। अब ये इमेज देख के आपको थोड़ा तो दर्द हुआ होगा ना भाई। एक तो आपने पूरा जो सी था उसको तो गंदा कर दिया, प्लस जितना आइस है वो मेल्ट हो रहा है, तो जो पोलर रीजन में एनिमल्स हैं उनको रहने के लिए जगह नहीं है भाई, उनका हैबिटेट, उनकी रहने की जगह पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो रही है। तकलीफ तो है। तो हम क्या बोलेंगे भाई? At present many environmental problems have been arisen, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ गए हैं। एक तो है global warming, because of which ice melt हो रहा है, पोलर रीजन में जो एनिमल्स हैं उनका हैबिटेट डिस्ट्रॉय हो रहा है। दूसरा यह है गंगा नदी, साफ सुथरी तो है नहीं, तो भाई वाटर Pollution अगर आपको देखना हो तो गंगा देख लो, ये एक प्रॉब्लम है। वैसे ही आप दिल्ली चले जाओ तो आपको एयर Pollution का बहुत मजा मिलेगा, पूरा मजा मिलेगा, बराबर है। फिर ये जो पुतला आपको दिख रहा है ये खराब हो गया पूरी तरह बिकॉज ऑफ एसिड रेन। तो बहुत सारे प्रॉब्लम है ना भाई, global warming, water pollution, air pollution, acid rain, soil pollution. तो ये सारे प्रॉब्लम क्यों आए?
Because of the effect of natural and artificial factors on the earth. कुछ नेचुरल चीजों के वजह से प्रॉब्लम हुआ है एंड कुछ प्रॉब्लम भाई आर्टिफिशियल फैक्टर मतलब हमने किया है। ठीक है, तो बच्चों सबसे बड़ा प्रॉब्लम है एनवायरमेंटल Pollution जो हमने किया है। Environmental pollution is the main factor because of which environment खराब हुआ है। Pollution मतलब क्या, सुनो, generally contamination of any material is its pollution. Contamination मतलब खराब हो जाना, सॉइल खराब हो गई सॉइल Pollution, पानी खराब हो गया वाटर Pollution, एयर खराब हो गई air pollution. Are you understanding? Pollution मतलब क्या, किसी भी चीज का खराब हो जाना। तो Pollution का एक और डेफिनेशन है हमारे पास, देखिए बच्चों, unnecessary and unacceptable change. Unnecessary मतलब जिसकी जरूरत नहीं है, अनएक्सेप्टेबल मतलब जिसको हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। Unnecessary and unacceptable change in the environment. क्यों हुआ ये change? Due to natural event या फिर ह्यूमन एक्टिविटी या फिर तो हमने किया है। And this change is called as environmental pollution. कैसा चेंज भाई? Unnecessary unacceptable change in the environment due to what? Natural या फिर artificial factor, human activity is called as environmental pollution. ये डेफिनेशन एग्जाम में पूछा जा सकता है भाई, लिख लेना इसको, ठीक है बच्चों। तो ये एनवायरमेंटल Pollution क्यों हुआ, उसके पीछे क्या रीजंस हैं भाई? सबसे बड़ा रीजन है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। जितना पॉपुलेशन बढ़ रहा है उतना डिमांड बढ़ रहा है, रोटी कपड़ा मकान सबको चाहिए, तो नेचुरल रिसोर्सेज यूज हो रहे हैं, तो भाई तुम्हारा environment डिस्ट्रॉय हो रहा है, पहली बात। दूसरी बात, फास्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन। जितना इंडस्ट्रीज बनेगा उतना ज्यादा एयर Pollution होगा, वाटर Pollution होगा, Pollution होगा, होगा कि नहीं होगा? तीसरी बात, indiscriminate use of natural resources. Indiscriminate मतलब क्या, बिना सोचे समझे जितना चाहिए हम लोग लेते गए लेते गए लेते गए एंड नेचर को डिस्ट्रॉय करते गए। ये हो गई तीसरी बात। फिर डिफॉरेस्टेशन, भाई लोग ज्यादा हैं तो उनको रहने के लिए जगह चाहिए, रहने के लिए जगह चाहिए तो जंगल काट दो, जंगल काटोगे मतलब क्या हो जाएगा, डिफॉरेस्टेशन। तो जितने भी एनिमल्स जंगल में रहते थे उनका घर हमने डिस्ट्रॉय कर दिया, उनका हैबिटेट हमने डिस्ट्रॉय किया है। फिर है अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन, मतलब कोई एक छोटी सी जगह में छोटे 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 झोपड़े वगैरह आ जाते हैं, घर बन जाते हैं। एक बात बताना, झोपड़े अगर बन गए, एक छोटी सी जगह में बहुत सारे लोग रह रहे हैं, तो वहां पे कचरा होगा, गंदगी होगी, क्लीनलीनेस नहीं होगा, तो वहां पे बीमारियां हो सकती हैं, वहां पे गार्बेज कचरा जमा हो जाएगा। आजू बाजू में अगर कोई नाला है तो सारा कचरा भाई नाले में डाल दो, तो वाटर Pollution हो जाएगा, सॉइल Pollution हो जाएगा। तो ये हो गया अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन। तो ये सारी चीजों के वजह से तुम्हारा environment डिस्ट्रॉय हो रहा है।
अभी एक सवाल आया है, एक सवाल पूछा है, question number 4 of your exercise, how will you justify, justify मतलब इसका एक्सप्लेनेशन दीजिए, that overcoming the Pollution, Pollution को अगर हमने ओवरकम किया, कम किया, it is a powerful way of environmental management, तो हम environment को मैनेज कर सकते हैं अगर Pollution कम हुआ। इसको आप एक्सप्लेन कीजिए, काफी सिंपल सा आंसर है। देखिए बच्चों मेरे साथ साथ, Pollution is created by human activity, हमने ही Pollution किया है। कौन सा कौन सा Pollution किया है? एक तो एयर Pollution किया, वाटर Pollution किया, देखते जाना कौन सा कौन सा Pollution हमने किया है, सॉइल Pollution किया, दूसरा भाई नॉइज Pollution, पै पू पै पू पूरा दिन व्हीकल्स का आवाज आता रहता है, नॉइज Pollution. रेडिएशन Pollution कहां से आएगा? फ्रॉम न्यूक्लियर पावर प्लांट, या फिर एक न्यूक्लियर बॉम्ब अगर एक्सप्लोड होता है, एटम बॉम्ब अगर फूटता है तो वहां से आएगा भाई रेडिएशन Pollution. फिर होता है लाइट Pollution, अगर आप रात को भी बाहर निकलोगे तो आपको सब जगह पे लाइट्स दिखेगा, इतना सारा लाइट्स अगर एक साथ जलाया तो क्या हो जाता है? लाइट Pollution. फिर एक होता है थर्मल Pollution. इसका मतलब क्या है? एक इंडस्ट्री में से अगर गर्म पानी बाहर आया और वो गरम गरम पानी हमने रिवर में छोड़ दिया या फिर लेक में डाल दिया तो रिवर का पानी गर्म हो जाएगा, लेक का पानी गर्म हो जाएगा, एंड पानी में रहने वाली जितने भी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है, मछलियां हैं, फिशेज हैं, उनको अफेक्ट होने वाला है। रिवर का, लेक का पानी गर्म हो गया, इसको बोलते हैं thermal pollution. And plastic pollution तो आपको पता है। तो ये सारी चीजें Pollution क्रिएट कर रही है। अभी because of which environment तो डैमेज हुआ, all types of pollution affect the environment, plus environment में रहने वाले जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उनका सर्वाइवल हमने थ्रेटन किया है। बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म, उनके नाक वाक में स्ट्रॉ चला जाता है, गले में पूरा वो वायर वगैरह अटक जाता है। बहुत सारे एनिमल्स प्लास्टिक खा लेते हैं, मर जाते हैं बिकॉज ऑफ ईटिंग प्लास्टिक। तो इनका सर्वाइवल हमने थ्रेटन किया है। Pollution मस्ट बी कंट्रोल्ड, भाई उसको तो कंट्रोल करना है, to have good quality of environment, environment को सुधारने के लिए। अच्छा, एक प्लास्टिक का एग्जांपल ले लो भाई, बहुत पॉपुलर पॉल्यूटेंट है प्लास्टिक, लैंड को तो खराब करेगा, प्लस वाटर लॉगिंग, जो बारिश में पानी सब जमा हो जाता है, क्यों हो रहा है जमा? बिकॉज जो नाले हैं जिसमें से पानी जाना चाहिए वहां पे कचरा अटका हुआ है। आपने कुछ वेफर का पैकेट, आपने कुछ प्लास्टिक का बॉटल अगर अंदर डाला है तो वो नाले में अटक गया है एंड पानी अटक रहा है, पानी वाटर का लॉगिंग हो रहा है, बराबर। And it will affect the feeding of animals. बहुत सारे एनिमल है प्लास्टिक खा लेते हैं, स्टमक कैंसर हो सकता है अगर प्लास्टिक बहुत ज्यादा इन्होंने कंज्यूम कर लिया तो। Are you understanding? Plus plastic will pollute water bodies, वो तो आपको पता है, रिवर में, लेक में, ओशन में। तो हम क्या करें प्लास्टिक का भाई? Plastic pollution can be stopped by proper management of plastic waste. Plastic को मैनेज करना है कैसे? या तो उसका रिसाइकलिंग करो या तो भाई रीयूज करो। हजार तरीका है प्लास्टिक को रीयूज करने का, and we can overcome plastic pollution. ठीक है, एंड लास्ट पॉइंट लिखेंगे, the thus by reducing pollution of other types we can regain environmental health. वापस environment को आप हेल्दी बना सकते हो। तो ये आंसर आप अपने मन से भी लिख सकते हो, जितना भी सारा आपका भड़ास है, आपका गुस्सा है environment को लेके, वो सारा पेपर पे लिख दो, चलेगा। ठीक है, एंड कुछ बेसिक पॉइंट्स Pollution के बारे में लिख दोगे तो भी चलेगा। तो ये हो गया हमारा Lecture 1। हमने 4 पेज देखे, वहां की सारी भड़ास मैंने निकाल दी। अगले लेक्चर में देखते हैं इसके आगे का टॉपिक देखेंगे। I hope ये आपको समझ में आया, इतना टॉपिक, टॉपिक क्लियर हो गया है आज। तो भाई लाइक कर देना, शेयर कर देना video को आपको थोड़ा भी अगर अच्छा लगा है, एंड सब्सक्राइब कर देना if you are new to the channel. And as usual thank you very much.